जल इसकी अपनी ही विशेशताये हैं ठंड में ये बर्फ बनकर जम जाता है गर्मी में भाप बनकर उड़ जाता है और यदि इसे ऐसे वातावरण में रखा जाए जहाना अधिक गर्मी हो और ना ठंड तो ये वर्षा बनकर बरस जाता है परंद हर परिस्थिती में ये अपना अस्तित्व संजोय रखता है उसे खोता नहीं जल के इसी स्वभाव को हमें राजनीती में सफल होने के लिए अपने व्यक्तित्व में आत्मसाथ कर लेना चाहे यहां समझने वाली बात ये है कि राजनीती में कुछ भी स्थाई नहीं होता ना शक्त्रता ना मित्रता यदि कुछ स्थाई होता है तो वो है आपका लक्ष और उस लक्ष को प्राप्त करने के लिए हमें कभी किसी से संधी तो कभी किसी से संबंध विच्छेत करने पड़ते तभी आप अपने लक्षे को प्राप्त कर सकते हैं और अपना अस्तित्व संजो कर रख सकते हैं